नमस्कार बच्चों, आज हम कक्षा ग्यारहवीं के अध्याय दो में फलन के बारे में पढ़ेंगे। याद करें, पिछले सत्र में हमने संबंध के बारे में पढ़ा था, संबंध की परिभाषा और उसके ही संदर्भ में प्रतिबिंब, प्रांत, सहप्रांत एवं परिसर पढ़ा था। हमारे दैनिक जीवन में फलन के कई उदाहरण हैं, जैसे कि वृत्त का क्षेत्रफल त्रिज्या का एक फलन होता है और टैक्सी का किराया यात्रा की दूरी का एक फलन होता है। ऐसे ही कई उदाहरण हैं। तो इस सत्र में हम किन-किन विषयों को पढ़ेंगे देखेंगे। हम फलन की परिभाषा और उसी के संदर्भ में प्रांत, सहप्रांत, परिसर, प्रतिबिंब पढ़ेंगे एवं कुछ खास फलन पढ़ेंगे, जैसे कि तत्समक फलन, अचर फलन, मापांक फलन आदि। आइए एक प्रश्न लें। इस प्रश्न में हमें क्या दिया है? हमारे पास दो संबंध दिए हैं, ए से बी तक, जिसके अंदर ए समुच्चय में तीन अवयव हैं, दो, तीन और पाँच, और बी समुच्चय में भी तीन अवयव हैं, एक, दो और तीन। हमें दोनों संबंधों का प्रांत और परिसर ज्ञात करना है। हम पहले ही पढ़ चुके हैं, तो इसका प्रांत और परिसर क्या होगा याद करेंगे। ये जो सारे क्रमित युग्म हैं, इसके जो पहले घटक हैं, उनका अगर मैं समुच्चय बना लूं तो वो क्या होंगे? प्रांत होंगे, यानी वो प्रांत कहलाएगा। तो दो और पांच, इसका समुच्चय क्या है? आर वन संबंध का प्रांत, और परिसर दूसरे घटकों का समुच्चय, यानी प्रतिबिंबों का समुच्चय। तीन, एक और दो, तो परिसर क्या बन गया? पूरा का पूरा समुच्चय बी। किसका संबंध? आर वन का। अब आर टू संबंध में देखेंगे, इसके अंदर हमारा प्रांत क्या है? पूरा का पूरा समुच्चय ए, दो, तीन और पांच, क्योंकि तीनों अवयवों की हमारे पास क्या है? प्रतिबिंब है। और परिसर क्या है? एक और दो। बच्चों, इस आर टू संबंध को जरा देखें, इसमें क्या खास है? इसमें आप ये देखेंगे कि सारे के सारे अवयव जो कि ए में हैं, इन सब के प्रतिबिंब हैं। ठीक, इन सब के प्रतिबिंब हैं और इनके केवल एक ही प्रतिबिंब है। ऐसे खास संबंध को हम एक नाम देते हैं, फलन। आइए इसकी परिभाषा देखें। परिभाषा के अनुसार एक समुच्चय ए से समुच्चय बी का संबंध एफ एक फलन कहलाता है यदि ए के प्रत्येक, ध्यान देंगे, प्रत्येक अवयव का समुच्चय बी में एक और केवल एक प्रतिबिंब होगा। ठीक, दूसरे शब्दों में आप इसे कैसे देख सकते हैं? फलन f किसी अरिक्त समुच्चय ए से अरिक्त समुच्चय बी का इस प्रकार का संबंध है कि जो f है और इसके प्रांत में क्या आ रहे थे? क्रमित युग्म आ रहे थे। तो अगर हम किसी भी दो भिन्न क्रमित युग्मों को ले लें तो उनके पहले घटक समान नहीं होने चाहिए। ठीक, आइए इसे चित्रण के रूप से समझें। ये हमारे पास अलग-अलग संबंध दिए हुए हैं। इसे पहले हम नामांकित कर देते हैं। ये मेरा R1, ये R2, ये R3 और ये संबंध R4। अब मुझे ये देखना है इन चारों संबंधों में से कौन सा फलन है। पहले देखेंगे एक इसके साथ युग्म, एक जो है हमारा संख्या वो किसके साथ युग्म बनाएगा? एक के साथ, दो, दो के साथ, तीन का कोई प्रतिबिंब है ही नहीं। पर हमने पढ़ा था प्रत्येक अवयव का प्रतिबिंब होना चाहिए, तो यानी ये R1 संबंध क्या है हमारा? केवल संबंध, फलन नहीं। ठीक, अब दूसरा देखते हैं। इसके अंदर एक, एक के साथ युग्म, दो, आठ के साथ, तीन, तीन के साथ, आठ, दो के साथ। प्रत्येक अवयव का प्रतिबिंब है और एक और केवल एक ही प्रतिबिंब है, तो ये R2 संबंध हमारा क्या है? फलन है। R3 संबंध देखेंगे, एक, एक के साथ युग्म बनाएगा, दो, आठ के साथ, तीन, दो के साथ और आठ, दो के साथ। ध्यान देंगे ये भी एक फलन है। अब आखिरी संबंध R4। R4 में क्या देखेंगे? एक मेरा एक के साथ युग्म बना रहा है, यानी एक तीन के साथ भी हमारा युग्म बना रहा है, यानी एक के कितने प्रतिबिंब हैं? दो, एक भी है और तीन भी है। पर हमारा क्या परिभाषा ने बताया है कि केवल एक ही प्रतिबिंब हो सकता है, तो यानी जो R4 संबंध है वो मेरा केवल संबंध है, फलन नहीं।
ठीक, आइए इस पे एक प्रश्न लेते हैं। सबसे पहले हम इसका प्रतीकात्मक रूप देखेंगे। ये हमारा प्रतीकात्मक रूप क्या बता रहा है? F मेरा फलन है a से b तक। ओके, ये जो a है इसे हम कहते हैं प्रांत। B हमारा क्या बन गया? सहप्रांत, जिसमें a हमारा अवयव है और b हमारा क्या है? इस a अवयव का प्रतिबिंब। ठीक, अगर मैं इन सभी प्रतिबिंबों का समुच्चय बना दूं तो मुझे परिसर ज्ञात मिलेगा। ठीक है, तो इस तरीके से हम अपने एक फलन को प्रतीकात्मक रूप से लिख सकते हैं। अब हम फलन को वास्तविक फलन भी कहते हैं। अब वो कब कहते हैं देखेंगे। ये हमारा फलन है a से b तक, जिसमें हमारा b सहप्रांत है। अगर हमारा सहप्रांत वास्तविक संख्याओं का समुच्चय हो जाए या फिर उसका कोई उपसमुच्चय हो जाए, तब मैं इस फलन को क्या कहूंगी? वास्तविक मान फलन कहूंगी, क्योंकि हमारा जो मान आ रहा है, जो प्रतिबिंब आ रहे हैं, वो कैसी संख्याएं होंगी? वास्तविक संख्याएं होंगी। ठीक, और अगर हमारा प्रांत भी वास्तविक संख्याओं का समुच्चय हो जाए या फिर उसका कोई उपसमुच्चय, तो पूरा का पूरा हमारा फलन वास्तविक फलन के नाम से जाना जाएगा। आइए इस पे अब एक प्रश्न देखें। इस प्रश्न में हमें क्या दिया हुआ है? एक फलन f दिया है जिसे हमने परिभाषित किया है इस तरीके से, यानी fx बराबर है तीन एक्स माइनस पाँच के। हमें इसमें क्या-क्या ज्ञात करना है? हमें ज्ञात करना है f शून्य का मान, f माइनस तीन का मान एवं f पाँच का मान। यानी अगर मैं चर x के जगह शून्य, माइनस तीन और पाँच रखूं तो हमारा मान क्या आएगा? देखते हैं इसका हल। हल आप देखेंगे सबसे पहले कैसे निकालेंगे। इस फलन में जहां जहां चर x है वहां वहां हम शून्य रखते हैं। ठीक, तो क्या मिला हमें? तीन, शून्य, माइनस पाँच। तीन को अगर हम शून्य से गुणा करेंगे तो शून्य मिला, तो बचा कितना? माइनस पाँच। तो हमारा शून्य का प्रतिबिंब क्या हो गया? माइनस पाँच। और f शून्य का मान कितना आया? माइनस पाँच। इसी तरीके से हम अगला प्रतिबिंब देखेंगे, किसका? माइनस तीन का। ठीक, देखते हैं कैसे निकालेंगे। तीन, चर x की जगह माइनस तीन रखेंगे और माइनस पाँच। तीन गुणा में माइनस तीन माइनस नौ और माइनस नौ माइनस पाँच कितना हुआ? माइनस चौदह। आ गया हमारा उत्तर, यानी माइनस तीन का प्रतिबिंब हुआ माइनस चौदह। इसी प्रकार आप क्या निकालेंगे और आप देख भी सकते हैं f पाँच, इसका मान कितना आया, किसके बराबर होगा? दस के बराबर। ठीक, आइए इस पे एक और प्रश्न लेते हैं। इस प्रश्न में हमें क्या-क्या दिया हुआ है पहले हम ये देखते हैं। हमारे पास प्राकृत संख्याओं का एक समुच्चय दिया हुआ है और हमें एक संबंध भी दिया हुआ है और उसको कैसे परिभाषित किया है? जो हमारा दूसरा घटक है वो पहले घटक का पांच गुना, यानी पांच का गुणांक, ठीक। और x और y दोनों चर हमारे प्राकृत संख्याओं में से ही आ रहे हैं। हमें इस प्रश्न में क्या-क्या ज्ञात करना है? इस संबंध r का प्रांत, परिसर, सहप्रांत, और ये भी देखना है कि क्या ये संबंध फलन है या नहीं। ठीक, आखिरी बिंदु में आप देखेंगे, अगर मैं समुच्चय n को यानी प्राकृत संख्या के समुच्चय को इस a समुच्चय से बदल दूं तो क्या अंतर आएगा हमारे इस संबंध में। आइए अब इसका हल देखते हैं। हल में प्रांत, सबसे पहले प्रांत देखेंगे। कौन-कौन सी हमारी संख्याएं ले रहा है ये पहला घटक चर x, सारी प्राकृत संख्याएं, तो यानी प्रांत हमारा क्या हुआ? पूरी प्राकृत संख्याओं का समुच्चय। अब परिसर देखेंगे। परिसर यानी ये घटक जो दूसरा घटक है यानी चर y, ये कौन-कौन से मान ले रहा है। अगर मैं यहाँ एक रखूं तो पांच आएगा, दो रखूं तो दस आएगा, तीन रखूं तो क्या आ रहा है पंद्रह, यानी सारे पांच के गुणांक आ रहे हैं। और जब मैं प्राकृत संख्या रखती हूं तो यानी परिसर भी क्या हो गया, सारे पांच के गुणांकों का समुच्चय, वही हमने यहाँ लिख दिया। ठीक, सहप्रांत तो हमें पता ही है, प्राकृत संख्याओं का समुच्चय ही है। तो पहले तीन हमारे बिंदु आ गए। इन्हीं पहले तीन बिंदुओं से आप ये देख सकेंगे कि ये संबंध एक फलन है। कैसे? क्योंकि हर एक प्राकृत संख्या की क्या होगी, हमें एक प्रतिबिंब मिलेगा, यानी वो एक अपना युग्म बनाएगा और उसका केवल एक ही प्रतिबिंब होगा। तो इसीलिए ये संबंध क्या बन गया, एक फलन बन गया।
परंतु अगर मैं इस n को इस समुच्चय a से पलट दूं तो ये फलन नहीं रह जाएगा। कैसे? आप देखेंगे केवल एक ही है जिसका प्रतिबिंब हमें मिलेगा, बाकी अवयवों का प्रतिबिंब हमें नहीं मिलेगा। तो आशा करती हूँ कि ये आपको प्रश्न समझ में आया होगा। आगे देखेंगे। अब हम कुछ खास फलनों के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहला जो खास फलन है वो है तत्समक फलन, जिसे हम अंग्रेजी में आइडेंटिटी फंक्शन के नाम से भी जानते हैं। अब इस फलन में क्या है, हमारे पास एक वास्तविक फलन है जिसमें ये जो r है वो वास्तविक संख्याओं का समुच्चय दर्शा रहा है। और हमने फलन कैसे परिभाषित किया है, fx बराबर में x, यानी जो भी मैं अवयव ले रही हूं वो वैसे ही वैसा प्रत्यक्ष मेरा उसी पे क्या आ रहा है, प्रतिबिंब हो रहा है। जैसे कि एक का प्रतिबिंब एक ही रहेगा, दो का प्रतिबिंब दो ही रहेगा। अगर मैं एक दशमलव पाँच ले लूं तो उसका प्रतिबिंब भी एक दशमलव पाँच ही रहेगा। ऐसे फलन को हम क्या कहेंगे, तत्समक फलन। अब इसका प्रांत कैसी संख्याएं ले रहा है, वास्तविक संख्याएं, यानी वास्तविक संख्याओं का सारा समुच्चय ही हमारा पूरा का पूरा प्रांत बन जाएगा और वही हमारे पास प्रतिबिंब के रूप में आ रही हैं, तो हमारा परिसर भी बराबर यानी वही समान रहेगा वास्तविक संख्याओं का समुच्चय। अब इसका आलेख देखते हैं। आलेख आपके सामने है। अगर हम x मान रखते हैं तो हमारे पास x प्रतिबिंब आ रहा है, दो रख रहे हैं दो आ रहा है, तीन रखेंगे तो तीन आ रहा है। इसी प्रकार हम देख सकेंगे कि हमारे पास एक रेखा मिल रही है जो मूल बिंदु यानी शून्य शून्य पे जो केंद्र होता है हमारा उससे होकर गुजर रही है। आइए अब एक और विशेष फलन को देखें। इसका नाम है अचर फलन। इसे हम अंग्रेजी में कांस्टेंट फंक्शन के नाम से भी जानते हैं। यह फलन भी आप देख सकते हैं, हमारा वास्तविक फलन है।
और जहां ये r हमारा वास्तविक संख्याओं का एक समुच्चय है, इसे हमने कैसे परिभाषित किया है? Fx बराबर में c, यानी अगर मैं कोई भी संख्या लूं उसका प्रतिबिंब केवल एक ही होगा और वो क्या होगा? वो अचर c होगा। उदाहरण के तौर पे देख सकते हैं, अगर मैं c को किसी संख्या से बदल दूं तो लेते हैं हम दो दशमलव पाँच। इसका आलेख आप नीचे भी देख सकते हैं, fx बराबर में दो दशमलव पाँच, तो इसका मतलब क्या हुआ? एक का प्रतिबिंब दो दशमलव पाँच, दो का प्रतिबिंब दो दशमलव पाँच, तीन का प्रतिबिंब भी दो दशमलव पाँच, यानी मैं कोई भी संख्या ले रही हूँ उसका प्रतिबिंब क्या बन रहा है, यानी उसका क्या प्रतिबिंब आ रहा है, दो दशमलव पाँच। ठीक, ऐसे फलन को हम अचर फलन कहते हैं। इसका प्रांत बहुत आसान है। प्रांत में हम यानी कैसे अवयवों की हम प्रतिबिंब देख रहे हैं, सारे वास्तविक संख्याओं की, तो हमारा प्रांत हो गया सारी वास्तविक संख्याओं का समुच्चय। परिसर, परिसर देखेंगे कैसे हमें प्रतिबिंब मिल रहे हैं, केवल एक सी, यानी जो अचर लिया है हमने, तो यानी इसका जो हमारा परिसर है वो क्या होगा, एकल समुच्चय जिसके अंदर सी ही हमारा उसका अवयव होगा। ठीक, जैसे कि इस उदाहरण में हमारा परिसर क्या हो जाएगा, दो दशमलव पाँच। सहप्रांत तो आप देख ही सकते हैं, सहप्रांत हमारा समुच्चय क्या है, कौन सा समुच्चय है, वास्तविक संख्याओं का समुच्चय। अब इसका आलेख देखते हैं। आलेख देखेंगे, अगर हम एक रखते हैं दो दशमलव पाँच में तो हमारे पास दो दशमलव पाँच मिल रहा है, यानी ये दो दशमलव पाँच, ये एक, दो पे भी ऊंचाई दो दशमलव पाँच, तीन पे भी दो दशमलव पाँच। आलेख देख सकते हैं, देख सकते हैं ये जो आलेख है हमें क्या मिल रहा है, एक रेखा मिल रही है जो कि x अक्ष के क्या है, समानांतर है। ठीक, अब ये समानांतर रेखा हमारी भिन्न हो सकती है इस चर के आधार पर। अगर हमारा चर तीन है तो ये यहाँ आ जाएगी, अगर हमारा चर कैसा है, माइनस तीन है, तो ये x अक्ष के नीचे आ जाएगी। ठीक, आइए अब एक अलग फलन को देखें।
हमारा तीसरा खास फलन है मापांक फलन, जिसे हम अंग्रेजी में मॉड्यूलस फंक्शन के नाम से भी जानते हैं। इसमें भी हमने f हमारा वास्तविक फलन है और इसे हमने परिभाषित किस तरीके से किया है, fx बराबर में मॉड्यूलस x, यानी मापांक वैल्यू किसकी, मापांक मान किसका, x का। मापांक यानी पॉजिटिव, अगर हम नेगेटिव भी डालते हैं तो भी हमें पॉजिटिव वैल्यू मिल रही है, यानी हमें धन मान मिल रहा है। अब इसके अंदर इसका प्रांत देखेंगे। प्रांत में हम कैसे अवयव ले रहे हैं, सारी वास्तविक संख्याएं ले रहे हैं। तो वास्तविक संख्याएं ले रहे हैं तो प्रांत हमारा वास्तविक संख्याओं का समुच्चय हो गया। और ध्यान देंगे परिसर हमारे पास कैसे संख्याएं आ रही हैं, सारी के सारी ऋणेतर वास्तविक संख्याएं, यानी आलेख के रूप में अगर हम देखें तो आलेख के रूप में जीरो यानी शून्य से इन्फिनिटी, जिसमें हमारे जो शून्य है वो सम्मिलित है इस आलेख के अंदर। ये हमारा परिसर हुआ। कैसे होगा, इसको हम विस्तारित रूप में कैसे लिखेंगे इस मापांक फलन को, यहाँ देखेंगे। जब भी हमारा x शून्य से बड़ा होता है, यानी जब भी मैं x का मान शून्य से बड़ा लूंगी, तब जो हमारा फलन है वो वही लेगा, यानी क्या लेगा, तत्समक फलन होगा। अगर हम x बराबर ज़ीरो लेंगे तो शून्य ही मिलेगा, यानी x बराबर शून्य लेंगे तो शून्य ही मिलेगा। और x अगर हमारा शून्य से कम है तो हमें क्या लेंगे, हमें कैसी संख्या चाहिए, हमें पॉजिटिव संख्या चाहिए, तो यानी हम माइनस एक्स कर देंगे। जैसे कि माइनस तीन लिया, वो हमारा शून्य से क्या है, छोटा, तो माइनस तीन के आगे एक और बारी माइनस लगा देंगे, तो हमारा आंसर यानी हमारा उत्तर क्या बना, इस फलन एफ तीन का, एफ माइनस तीन का क्या मान आएगा, तीन। ठीक, ये होता है हमारा मापांक फलन, जिसे हम अंग्रेजी में मॉड्यूलस फंक्शन भी कहते हैं। आइए अब एक और खास फलन के बारे में पढ़ें, जो कि है सिग्नम फंक्शन यानी सिग्नम फलन। इस फलन में क्या खासियत है ये देखेंगे। ये फलन भी हमारा एक वास्तविक फलन है और इस फलन में हमारे केवल तीन प्रतिबिंब आ रहे हैं। और ये केवल तीन प्रतिबिंब कैसे आ रहे हैं? अगर हम x का मान शून्य से बड़ा लेते हैं तो जो प्रतिबिंब है वो एक ही रहेगा, यानी सारी संख्याएं किस पे जाएंगी? एक पर जाएंगी। ठीक, अगर x मेरा शून्य के बराबर है तो मेरे फलन का मान भी शून्य के बराबर होगा, और x अगर शून्य से कम है तो फलन का मान सदैव ही माइनस एक रहेगा। इसको हम एक अलग तरीके से भी लिख सकते हैं, इस तरीके से, यानी एफ एक्स बराबर में मॉड्यूलस x अपॉन में x। अब ये कैसे आया, विस्तार रूप में देखेंगे। X अगर मेरा शून्य से बड़ा है तो हमें पता है मॉड्यूलस x का मान कितना होगा, x। तो x बटे में x कितना आया, एक। अगर मैं इसको ऐसे लिखूं तो आप बेहतर जान पाएंगे। अब x बराबर में शून्य है तो शून्य दिया ही हुआ है, और अगर x मेरा शून्य से छोटा है तो इस मॉड्यूलस x का मान कितना हो जाएगा, माइनस एक्स, और ये बराबर कितने हुआ, माइनस एक के। तो देखा कैसे हम इसी फलन के पास आ गए। अब इसके आलेख को देखेंगे। जब भी मेरा x शून्य से बड़ा होगा, ठीक, तो मेरा जो फलन है वो मान क्या ले रहा है, एक। तो यानी मेरे पास क्या आएगा, एक रेखा आएगी जो x अक्ष के समानांतर है, और क्योंकि वो पॉजिटिव है, क्योंकि प्लस वन है, प्लस एक है, तो वो ऊपर रहेगी। X अगर हमारा शून्य है तो फलन का मान भी शून्य है, तो ये वाली संख्या हमारी दर्शा रही है एफ ज़ीरो। अगर मेरा x शून्य से छोटा है तो प्रतिबिंब माइनस एक रहेगा, तो भी हमें एक रेखा मिल रही है x अक्ष के समानांतर। अब इसका प्रांत क्या होगा? प्रांत, क्योंकि हमारे पास कैसा फलन लिया था, वास्तविक फलन, तो प्रांत क्या हो गया, सारी वास्तविक संख्याओं का समुच्चय। परिसर, परिसर में यानी प्रतिबिंब हमारे कैसे हैं? केवल तीन संख्याएं आ रही हैं, माइनस एक, शून्य और एक। तो परिसर हमारा इन्हीं तीनों का समुच्चय बन गया, यहाँ देख सकते हैं। ठीक, तो इसे हम ऐसे फंक्शन को यानी ऐसे फलन को हम सिग्नम फंक्शन कहते हैं। इस पे ये एक उदाहरण भी लेते हैं। इस प्रश्न में हमें क्या दिया हुआ है? एक फलन दिया है मॉड्यूलस x माइनस टू बटे में x माइनस टू। इसका हमें प्रांत और परिसर ज्ञात करना है। ध्यान देंगे, ये मान तभी लेगा जब x दो के बराबर नहीं है, और जब जब x दो के बराबर होगा तो हमारा फलन का मान शून्य रहेगा। अब इसे जरा विस्तारित रूप में लिखेंगे और देखेंगे हमारा ये जो फलन है किसमें परिवर्तित होता है। X हमारा अगर दो से बड़ा है तो इस मॉड्यूलस फलन का क्या मान होगा? X माइनस दो बटे में x माइनस दो, दोनों हमारे समान हैं, तो यानी अगर हम इसको बटे में यानी भाग करें तो क्या हमारा उत्तर आया? एक। X अगर हमारा दो के बराबर है तो हमें दिया हुआ है कि फलन का मान शून्य होगा, तो वही हमारा यहाँ आ गया। जब चर x का को हम दो के बराबर लेंगे तो हमारा जो फलन का मान है वो शून्य आएगा। अब अगर हम चर x का मान दो से छोटा लें तो क्या होगा? ये फलन इस मॉड्यूलस फलन का क्या मान आएगा? माइनस एक्स माइनस दो बटे में x माइनस दो। अब इसको भाग करने पर आप देख सकते हैं हमारा मान आ रहा है माइनस एक। दिख गया? तो हमारा ये जो फलन दिया हुआ है वो और कोई नहीं, एक सिग्नम फलन ही है। तो इसका परिसर तो आप देख सकते हैं, और वो क्या है? समुच्चय, जिसमें तीन अवयव हैं, माइनस एक, शून्य और एक। इसका प्रांत पहले भी हमने देखा था, फलन हमें कैसा दिया हुआ है? वास्तविक फलन, और वास्तविक फलन का प्रांत क्या होता है? वास्तविक संख्याओं का समुच्चय। आइए इसका आलेख देखें।
ध्यान देंगे, आलेख पहले वाले आलेख के बिल्कुल समान है, बस एक ही अंतर है। पहले हमारा x बराबर शून्य पे हमारा शून्य आ रहा था, यहाँ हमारा x बराबर दो पे शून्य आ रहा है। यानी जब हमारा x दो के बराबर होगा तो फलन f का मान शून्य आएगा, ठीक। और इसी प्रकार आप ये फलन को इस आलेख के रूप में निरूपित कर सकते हैं। आइए अब एक और फलन पढ़ें। इस सत्र में हम ये आखिरी फलन पढ़ेंगे। इस फलन का नाम है महत्तम पूर्णांक फलन। अंग्रेजी में हम इसे ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन के नाम से भी जानते हैं। इसे हम कैसे निरूपित करते हैं देखेंगे। Fx बराबर में महत्तम पूर्णांक मान, ये इसका प्रतीक होता है। यानी जब भी हम महत्तम पूर्णांक फलन लेते हैं तो हम इसको इस प्रकार इस प्रतीक से दर्शाते हैं। तो ये हमारा जो फलन है f, हमने इस तरीके से इसे परिभाषित किया है। और परिभाषा हमें क्या बता रही है, ये जो फलन है वो वास्तविक फलन है और जो x है, x से कम या x के बराबर हमारा महत्तम पूर्णांक मान लिया जाता है। अब ये महत्तम पूर्णांक जो मान है वो कैसे लेंगे, इसमें आप देखेंगे हमारा जो फलन है वो कैसे परिभाषित है। हम सबसे पहले वास्तविक संख्याओं की जो रेखा है इसको हमने अंतराल में बांट दिया, अंतराल में बांट दिया। अंतराल में बांटने के बाद जब भी हमारा x किसी भी अंतराल में आता है तो उससे पहले वाले पूर्णांक का मान लेता है। जैसे कि अगर हमारा चर x माइनस एक और शून्य के अंतराल में आ रहा है तो फलन का मान क्या होगा, माइनस एक। अगर हमारा चर x शून्य और एक के अंतराल में आ रहा है तो हमारा फलन का मान क्या होगा, शून्य। अगर हमारा चर x अंतराल एक और दो के बीच में आ रहा है तो हमारा फलन का मान एक रहेगा। ठीक, तो यानी जो हमारा चर है उसका मान अगर वो पूर्णांक संख्या है या फिर उससे कम मान रहेगा किसका, फलन का।
इसी प्रकार हमारी ये आलेख बन जाएगा। अब देखेंगे हम कैसे अवयव डाल रहे हैं, यानी चर जो है हमारा कैसे अवयव ले रहा है, सारी वास्तविक संख्याएं ले रहा है, तो प्रांत हमारा वास्तविक संख्याओं का समुच्चय हुआ। पर जो हमारा प्रतिबिंब है वो कैसे आ रहे हैं, सारे पूर्णांक संख्याएं आ रही हैं। माइनस एक, शून्य, एक, दो, तीन ऐसे आती रहेंगी। तो यानी हमारा परिसर क्या बना, परिसर हमारा पूर्णांक संख्याओं का समुच्चय बना। अब इस प्रश्न में आप देख सकते हैं हमारे पास फलन इस तरीके से परिभाषित किया गया है, एफ एक्स बराबर में महत्तम पूर्णांक मान यानी महत्तम पूर्णांक फलन माइनस में दो। अब इसके अंदर हमें क्या क्या मान निकालना है, दो दशमलव पाँच का मान, माइनस एक दशमलव तीन का मान एवं तीन का मान। अब ये कैसे निकालेंगे, आइए इसका हल देखें। इसके अंदर दो दशमलव पाँच यानी जहाँ जहाँ चर x होगा सबसे पहले हम दो दशमलव पाँच वहाँ वहाँ रख देंगे। ये रख दिया। अब इस महत्तम पूर्णांक मान क्या आएगा इसका, यानी इस वाले फलन का दो दशमलव पाँच, यानी किस अंतराल में होगा ये, ये अंतराल दो और तीन के अंदर होगा। तो यानी इसका मान कितना आएगा, दो माइनस दो, तो यानी f दो दशमलव पाँच का मान कितना हुआ, शून्य। अब अगला देखेंगे f माइनस एक दशमलव तीन, यानी माइनस एक दशमलव तीन का हमें क्या देखना है, प्रतिबिंब देखना है कि वो इसका प्रतिबिंब क्या है। फिर से हमने अपने फलन में रखा इसे। अब माइनस एक दशमलव तीन कौन से अंतराल में आएगा, ये अंतराल में माइनस दो से माइनस एक के अंतराल में आएगा, जिसमें माइनस दो सम्मिलित है और माइनस एक नहीं। तो इस महत्तम पूर्णांक जो फलन है ये, ये वाला, इसका मान कितना आया, माइनस दो, इससे कम वाला पूर्णांक। तो माइनस एक दशमलव तीन से कम कौन सा पूर्णांक होता है, माइनस दो, तो ये माइनस दो ले लिया। फिर से माइनस दो, ये बराबर कितना आ गया, माइनस चार, माइनस दो माइनस दो यानी दो जमा दो और माइनस है हमारा, तो हमारा माइनस चार आंसर आ जाएगा।
आखिरी इसी प्रकार हम निकालेंगे एफ तीन, यानी तीन का मान निकालना है, यानी क्या हुआ इस फलन में हमने जहां जहां चर x है वहां वहां हमने तीन डाला। अब ध्यान देंगे तीन क्या है हमारा पूर्णांक संख्या, और पूर्णांक संख्या जब होती है तो महत्तम पूर्णांक मान क्या हो जाता है, वही रहती है, कोई भी बदलाव नहीं आता, तो वही रही माइनस दो और बराबर में हल करने पर हमें मान क्या मिला, एक। तो हम देख सकते हैं तीन का प्रतिबिंब एक। इस प्रकार हम इस प्रश्न को हल कर सकते हैं। आइए अब जल्दी से देखें कि हमने इस सत्र में क्या-क्या पढ़ा। हमने इस सत्र में फलन के बारे में पढ़ा, ये देखा कि जो परिसर है सभी प्रतिबिंबों का समुच्चय होता है, वास्तविक फलन के बारे में पढ़ा और कुछ खास फलन पढ़े जिनका नाम था तत्समक फलन यानी आइडेंटिटी फंक्शन, अचर फलन यानी कांस्टेंट फंक्शन, मापांक फलन यानी मॉड्यूलस फंक्शन और सिग्नम फलन, सिग्नम फंक्शन और आखिर में महत्तम पूर्णांक फलन जिसे हम अंग्रेजी में ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन भी कहते हैं। तो बच्चों, आशा करती हूँ इस सत्र में आपको आनंद आया होगा एवं समझ में आया होगा। धन्यवाद।